Hello friends, welcome back. तो आज मैं बन गई हूँ स्कूल गोइंग गर्ल्स और टू ब्रेड्स मैंने <laughs> अपने बालों की कर ली है। तो अभी मैं करने वाली हूँ heavy hair oiling with 100 M L coconut oil. तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
तो कुछ इस तरह से ब्रेड के ऊपर ही बॉटल से डायरेक्ट ऑयल डालते हुए मैं अपने बालों में हैवी ऑयलिंग करना स्टार्ट करूँगी और फिर अपर हेड पे भी इसी तरह से डायरेक्ट बॉटल से ही हैवी ऑयलिंग कर लूँगी। हैवी ऑयलिंग का पूरा वीडियो मैं यहाँ पे शेयर नहीं कर रही हूँ। यहाँ पर मैं 8 डिफरेंट हेयर स्टाइल्स ही दिखा रही हूँ जो कि आप अपने heavy oily हेयर्स में अपने बालों को अच्छे से स्टाइल करने के लिए यूज़ कर सकते हो। तो अच्छे लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा और हाँ, सब्सक्राइब का बटन ज़रूर दबा लेना। तो कुछ इस तरह से मैंने पहले तो ब्रेड्स में ही बॉटल से ऑयल डालते हुए अच्छे से इसमें यूज़ कर लिया। फिर इसके बाद हेड में भी बॉटल से ही हैवी ऑयलिंग कर लूँगी। फिर जब मैं अच्छे से ऑयलिंग कर लूँगी तो अनब्रेड करते हुए बालों को कॉम्ब भी कर लूँगी और फिर दिखाती हूँ आपको कि किस तरह के मैंने डिफरेंट हेयर स्टाइल्स यहाँ पे किए हैं अपने बालों में। तो ये है मेरा फर्स्ट hairstyle. इसमें पहले बालों में अच्छी तरह से कॉम्ब करके मैं बालों की एक ऊंची जैसी पोनीटेल बना लूँगी रबड़ बैंड की हेल्प से। तो ये भी एक बेस्ट तरीका है अगर आपके अपने बालों में बहुत ज़्यादा हैवी ऑयलिंग कर रखी है तो इस तरह से आपके बाल अच्छे दिखते हैं। तो ये था फर्स्ट लुक। आपके बाल चाहे छोटे लेंथ के हैं चाहे से लॉन्ग लेंथ के हैं, इस तरह से ये hairstyle सबके ऊपर बहुत ही अच्छा लगता है। अब बात करते हैं दूसरे hairstyle के ऊपर। तो इसमें बालों को इस तरह से ट्विस्ट करते हुए एक बन बना लेना है। बस बालों को रैप ही करना है बन बनाने के लिए और कुछ नहीं करना है। फिर आप इसको चाहे से पिन की हेल्प से या फिर और क्लचर की हेल्प से भी सिक्योर कर सकते हो। इसके बाद नेक्स्ट hairstyle है। इसमें मैं यहाँ पे बना रही हूँ ये ब्रेड। मैं यहाँ पे उल्टी ब्रेड बना रही हूँ। एक तो होती है सीधी, तो अगर सीधी ब्रेड मैंने यहाँ पे इसलिए नहीं बनाई क्योंकि अगर मैं यहाँ इसका बन बनाने लगूँगी ना तो सीधी ब्रेड बनाने से क्या होता है कि आपके बाल निचली तरफ से थोड़ा सा कसाव इनमें आता है और दर्द होता है बालों में। और अगर आप इस तरह से उल्टी ब्रेड बनाते हो तो वो वाली दिक्कत नहीं रहती है। चाहे से फिर आप इसको एज अ ब्रेड ही यूज़ करो या फिर आप इसका बाद में बन भी बना सकते हो, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं होती और बाल भी नहीं खींचते, टूटते भी नहीं हैं और दर्द भी नहीं होता बालों में। तो कुछ इस तरह से मैं ये उल्टी वाली ब्रेड बना रही हूँ। बचपन में इस तरह से मम्मी बनाया करती थे हमारे, जब हमारे सिर में काफ़ी ऑयल लगा देते थे, तो वही चीज़ मैं यहाँ पे सेम रिपीट कर रही हूँ। I hope आपको अच्छी लगे। तो ये भी एक बहुत ही अच्छी सी लुक देती है। थोड़ा ऊंचा अगर आप इसको बनाते हो ना तो ये बहुत ही प्यारी सी दिखती है। तो ये हाई ब्रेड भी आप इसको बोल सकते हो। फिर अगर आप इसको इसी तरह से रखना चाहते हो तो तब भी ये अच्छी लगती है। अगर आप इसको अच्छे से नहीं, इसी तरह से नहीं रखना चाहते हो तो आप इसको नेक्स्ट hairstyle में कन्वर्ट कर सकते हो। और अगर आप इसको ऐसे ही रख रहे हो ना तो फिर क्योंकि oily hair में थोड़ा बाल चपड़े से जैसे लगते हैं, मतलब चिपके चिपके से, तो आप इसको इस तरह से खींच करके इसको अच्छे से बिठा करके तब भी ये बहुत ही अच्छी लगती है। और फिर अगर आपको इस तरह से नहीं रखनी है तो आप इसको कन्वर्ट कर सकते हो बन में। तो इस तरह से फिर जो मैंने आपको दिक्कत बताई कि बाल खींचेंगे भी नहीं आपके, और आप इसको चाहे से जूड़ा पिन या फिर क्लचर की हेल्प से सिक्योर करके रख सकते हो। तो ये hairstyle भी बहुत ही अच्छी लुक देता है। तो अब मूव करते हैं फिफ्थ hairstyle की तरफ। तो इसमें आप देखिए इस तरह की टू ब्रेड्स बना सकते हो। बीच में ये मैं मांग निकाल ली है और दो पार्ट्स में डिवाइड करके बालों को इक्वल पार्ट्स में डिवाइड किया हुआ है और इसकी हम दो ब्रेड्स बनाएंगे। तो ये वाला hairstyle जब हम school time में जाया करते थे तब का hairstyle है। उस टाइम पे यह हमारे टाइम में यही इसी तरह से चोटियाँ बनाते थे और चोटियों को हम किस तरह की शेप देते थे वो चीज़ भी मैं आगे आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। तो अगर आपको अच्छी लगी तो अगेन कहना चाहूँगी सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। नेक्स्ट आपके लिए ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस लेके आती रहूँगी। तो ये वाला hairstyle भी बहुत ही क्यूट लगता है अगर आपके बाल हैवी है, oily हैं तो। तो इस तरह से मैं यहाँ पे टू ब्रेड्स बना रही हूँ बालों की। और ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि अगर आपके बाल लॉन्ग लेंथ के हैं तो ही इस तरह का hairstyle अच्छा लगेगा। शॉर्ट हेयर में भी इस तरह के हेयर स्टाइल्स बहुत ही अच्छे लगते हैं।
तो इस तरह से मैं अपने बालों की टू ब्रेड्स बना लूँगी। ये भी एक अच्छा hairstyle बन सकता है। और अगेन अगर आपकी ये ब्रेड्स थोड़ा पतली सी दिख रही हैं तो आप इस तरह से खींच करके इनको थोड़ा सा मोटा दिखा सकते हो और इस तरह से फिर बहुत ही क्यूट सी लुक ये आपको देती हैं। इसके अलावा फिर मैं इसका और आप क्या कर सकते हो टू ब्रेड्स बनाने के बाद, थोड़ा सा फ़नी है लेकिन बहुत ही क्यूट भी लगता है। तो इस तरह से अब मैं इन, ये जो मैंने टू ब्रेड्स बनाई हैं इनका अलग इस तरह से बन बना लूँगी। बन को आप सिक्योर करने के लिए चाहे इसे क्लचर या फिर पिन का इस्तेमाल कर सकते हो। तो बहुत ही क्यूट सी लगती है ये, तो मुझे तो बहुत फ़नी सी लग रही थी। आ, पता नहीं आपको कैसी लग रही होंगी। और इसके अलावा एक और hairstyle है इसमें, जैसा कि हम बचपन में करते थे, रिबन लगा देते थे बालों की एंड तक और फिर इसको बालों को कुछ इस तरह से फोल्ड करके रिबन का एक बहुत ही अच्छा सा फ्लावर बना सकते हैं। ये hairstyle भी बहुत ही प्यारा लगता है। और तो दोनों ब्रेड्स का फिर मैंने इस तरह से ये hairstyle बना दिया, क्योंकि रिबन मेरे शॉर्ट हैं तो अच्छा सा फ्लावर नहीं बन पाया है। तो ये तो लुक हो गया फिर वही बचपन की स्कूल गोइंग गर्ल का। और इसके अलावा फिर इन्हीं टू ब्रेड्स को फिर हम जो मतलब एक साइड की ब्रेड को दूसरी साइड की तरफ को ट्विस्ट करते हुए इस तरह से रिबन को इस तरह से बांध सकते हैं। तो ये भी एक अलग सा hairstyle हो जाता है। तो ये थे एट डिफरेंट टाइप के लुक्स जो कि आप अपने heavy oily बालों में कर सकते हो और बहुत ही प्यारे से लगते हैं ये hairstyle. हो सकता है आपको फ़नी भी लगे हों, तो जैसे भी लगे हों कमेंट बॉक्स में लिखिएगा और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करना भी बिल्कुल मत भूलिएगा। And thanks for watching.